डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। अपनी वीडियो की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम मकर यानी कि कैप्रिकॉन के बारे में बात करेंगे। ऐसे 10 कारण, ऐसे 10 पॉइंट्स जो उनके दुख की वजह बनती है। अब इनको आप अपने नेगेटिव ट्रेट्स भी कह सकते हैं, अपने नेगेटिव पॉइंट्स भी कह सकते हैं। इस वीडियो को आलोचनात्मक ना मानकर इन पॉइंट्स को समझने की कोशिश करेंगे, उन पे काम करेंगे तो जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं जीवन में उसमें बहुत हद तक कमी अवश्य आएगी। इसके साथ ही वो राशियां भी बताऊंगा जो आपके जीवन में दुख का कारण बनती है। एक ऐसा समय भी बताऊंगा जो आपके जीवन में थोड़ा कठिनाइयाँ लेके आता है, और एक उपाय भी अवश्य बताऊंगा जिसके करने से जीवन में एक सकारात्मकता बनी रहेगी। कहाँ से देखिए इस वीडियो को। देखिए, भारतीय ज्योतिष में लग्न और राशि दोनों ही महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि एक बेसिक कैरेक्टर की बात कर रहे हैं तो यदि आपका लग्न मकर है, आपकी राशि मकर है, आप दोनों से ही उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर के लिए इस महत्वपूर्ण वीडियो का, और 10 पॉइंट्स हम देखते हैं। पहला पॉइंट जो इनके दुख का कारण बनता है वो है इनका स्टबन होना, इनका बहुत ज़िद्दी होना। ये एक बार अगर अपनी बात पे अड़ गए तो फिर उससे हटते नहीं हैं। अब ये एक अच्छी चीज़ भी है, इसको कह सकते हैं, लेकिन कई बार क्योंकि थोड़ा सा ये इनका जो व्यवहार होता है, इनकी जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो कभी-कभी थोड़ी सीरियस लगती है, लोग उसको गलत तरीके से परसीव करते हैं। तो इसके कारण जब ये लोग स्टबन होते हैं तो लोग इनको गलत तरीके से ही समझते हैं। ये ऐसी जगह पर अड़ जाते हैं जहाँ पर यूजुअली अवॉइड किया जा सकता है। उसके कारण क्या होता है, ये अपना धन का नुकसान भी कराते हैं, ये अपना कभी-कभी मान सम्मान का नुकसान भी कराते हैं, और इनके रिश्तों में भी कई बार विकार आ जाते हैं, केवल इस कारण से कि ऐसी जगह पे जहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता था, ऐसी जगह पर जहाँ पे थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हुआ जा सकता था, ये वहाँ पर नहीं हटते, वहाँ पर ज़िद्दीपना थोड़ा सा दिखाते हैं और ये इनके दुख की पहली वजह बनती है। दूसरा कारण, बहुत निंदात्मक होते हैं। शायद जो मकर राशि के लोग हैं, लग्न के लोग हैं, नहीं माने इस चीज़ को, ये मेरा ऑब्जर्वेशन है। ये हर चीज़ में कुछ ना कुछ कमी निकाल ही लेते हैं। देख रहे हैं कि कुछ ऐसी चीज़ है जिसकी बहुत लोग तारीफ़ कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं साइड में खड़ा होके उसकी थोड़ी सी निंदा अवश्य करके जाएंगे। अब मैं ये नहीं कह रहा कि ये इनका बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है, कहीं ना कहीं व्यक्तित्व का हिस्सा बन जाता है। लेकिन अब इसके कारण होता क्या है, सपोज़ किसी ने कोई एफर्ट डालकर कोई चीज़ करी, आप उसकी हर चीज़ में यदि निंदा ही करेंगे तो उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लगेगा। और ये जो निंदात्मक इनका होना है, ये इनके पर्सनल जीवन में कई बार बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। बाद में कहीं ना कहीं इनको भी ग्लानि होती है कि नहीं, शायद मैं वो चीज़ नहीं कहता तो अच्छा होता, लेकिन वो इनके कंट्रोल में होता नहीं है। इनका व्यक्तित्व ही कुछ उस तरह का होता है कि ये निंदात्मक कई जगह पर हो जाते हैं। तीसरा पॉइंट, ये काफ़ी निराशावादी होते हैं। ये नेगेटिव बहुत जल्दी हो जाते हैं। अगर इनके साथ कुछ बुरा हुआ तो अचानक चीज़ों के नेगेटिव एस्पेक्ट को देखना शुरू कर देते हैं। फ्यूचर को लेकर भी कभी-कभी नेगेटिव हो जाते हैं। इनको लगता है कि हाँ, अभी कुछ अच्छा नहीं चल रहा तो आगे भी कुछ अच्छा नहीं हो सकता। चीज़ों के नेगेटिव पॉइंट्स को ढूंढना, अपने जीवन में नेगेटिव पॉइंट्स को ढूंढना, आगे को लेकर आशावादी नहीं निराशावादी होना, ये भी इनके जीवन में बहुत दुख देता है। क्योंकि जो व्यक्ति निराशावादी पहले ही हो गया वो आगे चलकर कठिनाइयों का सामना तो करेगा ही, वो मानसिक तौर पर हो, पैसे के तौर पर हो, कहीं ना कहीं उनको कठिनाइयों का सामना करना ही पड़ता है। तो तीसरा कारण इनका बनता है निराशावादी होना। चौथा कारण, इनके अंदर बहुत अभिमान होता है। अच्छी चीज़ है, अभिमान होना कोई बुरा नहीं है, लेकिन आज के समय में कभी, अब देखिए यहाँ पे चीज़ें डिफ़र कर जाती है। अब अगर, अगर आप अपने जीवन में उस स्टेज पे हैं जहाँ बहुत सक्सेसफुल है, बहुत पैसा है, वहाँ पे आपके अभिमान को भी आपका एटीट्यूड लिया जाएगा। ये सच्चाई है आज के जीवन की। कोई सक्सेसफुल व्यक्ति थोड़ा अभिमान दिखाता है तो उसको उसका एटीट्यूड कहा जाता है, उसका भाई ये तो बहुत स्टाइल है उसका, ऐसा बोल दिया जाता है। लेकिन वही कोई एक सामान्य व्यक्ति, कोई बहुत व्यक्ति जो सफल नहीं है, वो अभिमान दिखाता है तो वो गलत तरीके से लिया जाता है, और यही इनके साथ होता है। यदि आप एक नॉर्मल व्यक्ति हैं, मकर राशि मकर लग्न के हैं, आप में अभिमान है तो उसको लोग गलत तरीके से परसीव करते हैं, उसको आपका गलत एटीट्यूड कहा जाता है, आपके अंदर ईगो आ गया है, ये चीज़ कहा जाता है, क्योंकि ये अभिमान भी कभी-कभी अपना कुछ गलत जगह पर दिखा देते हैं। तो चौथा कारण बहुत अभिमान होना। पांचवा कारण, ये बहुत शक्की स्वभाव के होते हैं। इनको हर चीज़ पर शक होता है, अपने दोस्तों पर शक, अपने माँ बाप पर शक, अपने भाई बहनों पर शक, अपने पति पत्नी, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, दोस्तों, हर व्यक्ति पर इनको कभी ना कभी शक होता है। और यही चीज़ एक है जो दूसरे लोगों को, यानी कि जो भी इनके आसपास के लोग हैं, उनको भाती नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये क्रॉस क्वेश्चनिंग शुरू कर देते हैं। कोई विश्वास का भी इनका पात्र होता है बहुत, उस पर भी ये जीवन में कभी ना कभी तो शक करते ही हैं, और इसके कारण भी इनके जीवन में कई लोगों से संबंध कभी-कभी बिगड़ जाते हैं। तो इनका पांचवा दुख का कारण बनता है बहुत शकी होना। छठा कारण, ये वर्कहोलिक होते हैं, इनको काम करना बहुत पसंद होता है, और वो भी एक रिदम से कि हाँ ये चीज़ ऐसी होनी चाहिए, ये चीज़ ऐसी होनी चाहिए, हर चीज़ का सिस्टम होना चाहिए। तो बहुत वर्कहोलिक होते हैं, काम करना बहुत पसंद होता है, अच्छी चीज़ है, लेकिन इसके कारण इनके जीवन में एक इम्बैलेंस आ जाता है। ये पूरा ध्यान अपने काम को देते हैं, फैमिली को नहीं दे पाते, पति पत्नी को नहीं दे पाते, बच्चों को थोड़ा कम ध्यान दे पाते हैं, क्योंकि सारा ध्यान कहाँ है, काम पर।
तो ये भी इनके जीवन का एक दुख का कारण बनता है, क्योंकि ये बहुत वर्कहोलिक होते हैं और एक इम्बैलेंस लाइफ में अपने ले आते हैं। सातवां कारण, इनकी वाणी में बहुत कड़वाहट आ जाती है कभी-कभी। जैसा मैं कह रहा हूँ वो उनका व्यक्तित्व ही है, इनको भी शायद पता नहीं चलता कि ये कड़वा बोलते हैं, लेकिन बोलते हैं। बहुत कड़वाहट इनकी वाणी में आ जाती है और उसके कारण भी इनके जीवन में बहुत लोगों से झगड़े होते हैं, बहस होती है, लोग इनकी बातों को गलत तरीके से समझते हैं और उसके कारण भी ये कई जगह पे दुख झेलते हैं। तो सातवां कारण इनके जीवन में जो दुख देता है वो है वाणी में कड़वाहट। आठवां कारण, ये कभी-कभी बहुत अनसोशल हो जाते हैं। कभी-कभी इनके जीवन में फेजेज आते हैं जहाँ पे लोगों से मिलना ही नहीं चाहते, एकदम अनसोशल हो जाएंगे। और उस टाइम पे अगर इनको कोई मिलना भी पड़ता है किसी से तो सोशली बहुत ऑकवर्ड रहते हैं और कुछ गलत चीज़ें बोल देते हैं, गलत चीज़ें कर देते हैं, बॉडी लैंग्वेज इनकी अच्छी नहीं रहती और उसके कारण भी इनके जीवन में प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कई बार ये अनसोशल रहते हैं। नवा कारण, ये दो पॉइंट्स हैं इसमें। एक, कभी-कभी तो इनके अंदर कॉन्फिडेंस एकदम गिर जाता है, सब कुछ आते हुए भी कॉन्फिडेंस पूरा गिर जाएगा। दूसरा, ये अपने आप की बहुत निंदा करने लग जाते हैं, सेल्फ क्रिटिकल हो जाते हैं, जो कि बुरा नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कि हाँ कुछ गलत हुआ तो मेरी ही गलती है, जो बुरा मेरे साथ हो रहा है मेरी ही गलती है। ये सारी चीज़ों के कारण भी इनके जीवन में कई बार परेशानियाँ आती हैं। दसवां कारण, ये बहुत डिमांडिंग होते हैं, जो इनके साथ रहते हैं उनसे पूछिएगा, ये बहुत डिमांडिंग है हर चीज़ में, वो आ, काम में हो, बिजनेस में हो, अगर ये आपके बॉस हैं तो बहुत डिमांडिंग होंगे, करियर में हो या बिजनेस में हो, आपके पति या पत्नी हैं बहुत डिमांडिंग होंगे, आपके ये बच्चे हैं मकर लग्न या मकर राशि के बहुत डिमांडिंग होंगे, मेरे को ये ऐसा चाहिए, मैं ऐसा खाना खाऊंगा, ऐसा खाना नहीं खाऊंगा, मैं ये करूँगा नहीं करूँगा, मेरे को मेरे हिसाब से चीज़ें चाहिए। तो ये जो डिमांडिंग जो इनका नेचर है ये भी लोगों को बहुत परेशान करता है। सब सब तो इसको हैंडल नहीं करेंगे, आपका जो भी एक्चुअल नेचर है वो आपके गिने चुने लोग ही हैंडल कर पाते हैं, जो असल नेचर है। तो ये जो इनका अति डिमांडिंग होना, ये भी इनके जीवन में कई बार दुख का कारण बनता है। तो ये थे दस पॉइंट्स जो इनके दुख का कारण बनते हैं। मेरे को समय मिला तो आने वाले महीनों में इसका पार्ट टू भी बनाऊंगा। ऐसी राशियां, ऐसे लग्न जिससे इनको बच के रहना चाहिए, लियो और कैंसर दोनों ही वो ग्रह हैं जो प्रकाशित ग्रह हैं, उनकी राशियां हैं ये। तो सूर्य की राशि लियो से और चंद्रमा की राशि कर्क से, इनसे इनको थोड़ा बच के रहना चाहिए, इनको परेशानियां देते ही हैं। पाँच साल से बारह साल इस उम्र में इनको बहुत दुख आते हैं और लेट फिफ्टीज़ या फिफ्टीज़ के बाद इनको जीवन में बहुत दुख आते ही हैं। उपाय क्या करना चाहिए जो हमेशा इनको सकारात्मकता देगा, वो है कि महीने में एटलीस्ट एक शनिवार आप शनि देव की किसी भी वस्तु का दान कीजिए, वो उड़द की दाल हो, सरसों का तेल हो, या इवन खाने का सामान का भी दान कर सकते हैं। ये नियमित तौर से किया कीजिए। अब ऐसा नहीं है कि इस उपाय से सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन ये उपाय मैं वो बता रहा हूँ जिससे जीवन में बहुत हद तक सकारात्मकता आएगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।